चलिए स्टूडेंट, हम लोग Question no. 1 को सॉल्व करते हैं। देखिए Question no. 1 में क्या कहा जा रहा है स्टूडेंट, आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए। निम्नलिखित संख्याओं के वर्गमूल ज्ञात करने में इकाई अंक की क्या संभावना है। तो स्टूडेंट यहाँ पर जो हमें संख्याएं आप देख रहे हो, यहाँ पर जो हमें संख्याएं दी गई हैं, इन संख्याओं में इनका जो वर्गमूल होगा, इनके वर्गमूल का इकाई के अंक की क्या संभावना है, हमें इसको बताना है। तो स्टूडेंट कुछ चीज़ें आप लोग समझ लीजिए। अगर हमारे पास 1 है, 1 का हम स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, 1 आता है। अगर हमारे पास संख्या 2 है और हम 2 का स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, 4 आता है। हमारे पास संख्या 3 है, 3 का स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास 9 आता है। हमारे पास संख्या 4 है तो 4 का स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास संख्या 16 आती है। हमारे पास संख्या 5 है और हम 5 का स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास 25 आता है। यहाँ पर आगे देखिए, हमारे पास संख्या 6 है, जब हम 6 का स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास संख्या 36 आती है। हमारे पास संख्या 7 है, 7 का स्क्वायर करते हैं तो 49 आता है। संख्या 8 है और 8 का स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास संख्या 64 आती है। हमारे पास 9 है और 9 का स्क्वायर करते हैं तो 81 आता है। स्टूडेंट यहाँ से अब आप लोग ध्यान से देखिए, जब हम 1 का स्क्वायर करते हैं तो इकाई का अंक हमारे पास क्या आता है, 1 आता है। या फिर अगर हम 9 का स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास जो इकाई का अंक है वो क्या आता है, 1 आता है। यही बात हो रही है, 1 का स्क्वायर करेंगे तब इकाई का अंक 1 आएगा, या फिर 9 का स्क्वायर करेंगे तब इकाई का जो अंक है वो 1 आएगा। इसके अलावे आप लोग देख सकते हो, इसके अलावे क्या आप लोग बता सकते हो, अगर हम लोग इनमें से किसी भी संख्या का स्क्वायर करेंगे तो क्या हमारे पास 1 आएगा? नहीं आएगा। चलिए अब यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर ये जो संख्या है इसके इकाई का अंक क्या है, इसके इकाई का अंक 1 है। तो 1 हमारा किन किन स्थितियों में आता है? अगर हमारे पास जो संख्या है, कोई भी संख्या समझिए हमारे पास है और संख्या का इकाई समझिए हमारे पास कोई भी संख्या इस तरीके से है जिसके इकाई का अंक 1 है, या फिर कोई संख्या ऐसी है जिसके इकाई का अंक 9 है। जब संख्या के इकाई का अंक 1 होगा तब हमारे पास 1 आएगा, यानी कि वर्ग में 1 आएगा, 9 है तब 1 आएगा। एग्जाम्पल के रूप में आप लोग समझिए, अगर हमारे पास संख्या 31 है, ठीक है, ये संख्या क्या है, 31 है, और हम 31 का क्या निकालें, स्क्वायर निकालें, तो यहाँ पर देखिए इसका इकाई का अंक क्या है, 1 है।
तो हमारे पास जो भी वर्ग आएगा उसके भी इकाई का अंक वन होगा। तो थर्टी वन का हम स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास नाइन सिक्सटी वन आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं इकाई का अंक वन आया। अब जब हम इसका वर्गमूल निकालेंगे तो हमारे पास संख्या यही आएगी और इसके इकाई का अंक क्या होगा, वन होगा। चलिए अब हम लोग एक एग्जाम, एक दूसरे एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं जिसका इकाई का अंक नाइन हो। तो स्टूडेंट हमने यहाँ पर एक संख्या ली उन्नीस और यहाँ पर देख सकते हैं जो संख्या उन्नीस है इसके इकाई का अंक क्या है, नौ है। इकाई का अंक नौ है तो इस संख्या का जब हम वर्ग करेंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी उसके इकाई का अंक भी क्या होगा, वन होगा। इसका वर्गमूल निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, उन्नीस। अब इसमें संभावना की बात की जा रही है, देखिए क्या कहा जा रहा है, निम्नलिखित संख्याओं के वर्गमूल ज्ञात करने में इकाई अंक की संभावना क्या है। संभावना की बात कर रहा है तो इकाई का अंक या तो वन होगा या फिर क्या हो जाएगा, नाइन होगा। इन दोनों के अलावा क्या कुछ हो सकता है, नहीं हो सकता। तो जो हमारा नाइन अट्ठानवे जीरो एक है, अट्ठानवे सौ एक है, इसके जब हम लोग वर्गमूल को निकालेंगे तो इकाई का अंक जो संख्या आएगी उसके इकाई का अंक वन होगा या फिर नाइन होगा। हमसे संभावना की बात कर रहा है इसलिए हम लोग संभावना वाली बात यहाँ पर लिख देते हैं। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास संख्या निन्यानवे हजार आठ सौ छप्पन है। अब इसका जो भी हम वर्गमूल निकालेंगे, ठीक है, अब वर्गमूल निकालने का मतलब अगर हमारे पास संख्या यहाँ पे ले लीजिए इसको तीन सौ इकसठ होता है, नौ सौ इकसठ नहीं होता है, उन्नीस का स्क्वायर करते हैं तो तीन सौ इकसठ आता है, ठीक है। अब यहाँ पे समझिए हमारे पास इसके वर्गमूल निकालने का मतलब इसका हम लोग अंडर रूट कर देंगे और अंडर रूट क्या आता है, नाइनटीन आता है। इसी तरीके से ये जो संख्या है जब हम लोग इसका वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो समझिए हमारे पास इस तरीके की संख्या है और हमने इसका वर्गमूल निकाला तो जब हम इसका वर्गमूल निकालेंगे तो हमारे पास यहाँ पर कोई संख्या इस तरीके से आएगी, कोई भी संख्या हो सकती है एक्स वाई जेड। अब यहाँ पर इसके जो इकाई का अंक होगा वो क्या होगा, तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर इकाई का अंक क्या हो सकता है। इसके लिए देखिए यहाँ पर सिक्स है, सिक्स हमारा किन किन स्थितियों में आता है, जब हम चार का स्क्वायर करते हैं तब सिक्स आता है। इकाई का अंक या तो चार हो सकता है या फिर क्या हो सकता है, देखिए सिक्स और कब आता है, जब हम छः का स्क्वायर करते हैं। तो यहाँ पर ये जो संख्या आप देख रहे हो इसका जब हम वर्गमूल निकालेंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी उसके इकाई का अंक चार होगा या फिर छः होगा। क्या होगा, या तो चार होगा अथवा क्या होगा, छः होगा। हमसे संभावना की बात कर रहा है। चलिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं, अब आप लोग यहाँ पर देखिए, इकाई का अंक एक कब आता है, आप लोग बताइए। जब हम वन का स्क्वायर करेंगे तब एक आएगा, या फिर नाइन का स्क्वायर करें तो संभावना किसकी है इकाई के अंक होने की, या तो वन के या फिर नाइन के। तो स्टूडेंट इस बात को आप लोग समझ रहे होंगे। चलिए यहाँ पर देखिए इकाई का अंक पाँच, तो जब हम हमारे पास समझिए कोई भी संख्या है और संख्या के इकाई का अंक अगर पाँच है तो उसका जब हम वर्ग करेंगे तो जो संख्या आएगी उसके इकाई का अंक पाँच होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं पाँच कब आता है, जब हम लोग पाँच का स्क्वायर करेंगे। अगर कोई भी संख्या है उसके इकाई का अंक पाँच है तो जब हम उसका वर्ग करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, ठीक है। तो इकाई के अंक पर होने की क्या संभावना देखी, पाँच होगा। ये बात आप लोग समझ गए होंगे। तो इस तरीके से स्टूडेंट आप लोग देख सकते हैं जो हमारा Question नंबर फर्स्ट है, हमने Question नंबर फर्स्ट को हल कर लिया है। चलिए अब हम लोग Question नंबर सेकंड पर, दो नंबर पर चलते हैं और देखते हैं दो नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। चलिए अब हम लोग Question नंबर दो को सॉल्व करते हैं। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, बिना गणना किए वह संख्या बताएँ जो वास्तव में पूर्ण वर्ग नहीं है। हमें वह संख्या बतानी है जो वास्तव में पूर्ण वर्ग नहीं है। तो स्टूडेंट अगर हमारे पास कोई संख्या है, ठीक है, कोई संख्या है, उसके पूर्ण वर्ग वह कब होती है, जब संख्या के इकाई का अंक या तो जीरो हो, जीरो में क्या होना चाहिए, डबल जीरो होना चाहिए, चार जीरो होना चाहिए, छह जीरो, यानी कि जो जीरो की संख्या है वो सम संख्या होनी चाहिए, या तो जीरो हो या तो वन हो, या फिर क्या होना चाहिए, फोर होना चाहिए, फाइव होना चाहिए, सिक्स होना चाहिए, नाइन होना चाहिए। अगर हमारे पास कोई संख्या है और उस संख्या के इकाई का अंक zero, one, four, five, six अथवा नाइन है तो वह संख्या क्या होती है, पूर्ण वर्ग संख्या होती है। हमसे पूछा जा रहा है बिना गणना किए वह संख्या बताएँ जो वास्तव में पूर्ण वर्ग नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं इनमें से इसका इकाई का अंक थ्री है तो ये क्या है, पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। इसका इकाई का अंक सात है इसलिए यह भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। इसके इकाई का अंक आठ है इसलिए यह भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं। ये हमारा क्या है, पूर्ण वर्ग संख्या है। तो हमसे क्या पूछा गया है, बिना गणना किए वह संख्या बताएँ जो वास्तव में पूर्ण वर्ग नहीं है। तो हमारी जो संख्या एक सौ तिरपन है, दो सौ सत्तावन है, चार सौ आठ है, ये क्या है, पूर्ण वर्ग संख्याएँ नहीं है। लिखिए सॉल्यूशन में लिख दीजिए, किस नंबर का सॉल्यूशन, दो नंबर का। और इसमें जो हमारी संख्या एक सौ तिरपन, दूसरे नंबर पे जो संख्या है दो सौ सत्तावन, और जो तीसरा नंबर है, तीसरे नंबर की संख्या है चार सौ आठ, ये संख्याएँ क्या हैं, पूर्ण वर्ग संख्याएँ नहीं हैं।
नहीं है। ठीक है स्टूडेंट, तो माय डियर स्टूडेंट इस तरीके से हमने Question no. 1 और 2 को हल किया। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.